Hello everyone, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल apna safar 786 में। आज हम जो TAROT CARD READING कर रहे हैं इसमें देखने की कोशिश करेंगे जिनका ख्याल आपके दिल दिमाग में चलता रहता है, जिन्हें आप याद करते रहते हैं और जिनको आप बार-बार याद करते रहते हैं, वो आपके बारे में क्या सोचते हैं, क्या वो भी आपको याद करते हैं, यही देखने की कोशिश करेंगे। जब तक मैं कुछ कार्ड्स निकाल रही हूँ आपके लिए, आप अपने पर्सन को विजुअलाइज करते रहें और पॉजिटिव माइंड के साथ इस रीडिंग को देखें। ये रीडिंग general है, collective लेवल पर है, timeless है और सभी zodiac signs के लिए रहने वाली है और जेंडर स्पेसिफिक नहीं है, इसलिए मेल फीमेल मैरिड अनमैरिड सब इस रीडिंग को देख सकते हैं। ओके, आपको करना यही है कि जिसके लिए भी आप इस रीडिंग को देख रहे हैं उसके बारे में सोच कर देखें। यहाँ हमने कुछ कार्ड्स निकाल लिए हैं और बॉटम में जो हमारे पास कार्ड आया है वो आया है पेज ऑफ पेंटिकल्स एंड बाकी सारे कार्ड्स हैं queen of cups, seven of swords, ten of cups, six of swords, nine of cups, ace of cups. Okay, reading start करते हैं हमारे एस ऑफ कप्स के कार्ड से। तो यहाँ पर ना इस पर्सन के दिल में आपके लिए जो फीलिंग्स पास्ट में थी, मुझे ऐसा लगता है अभी भी वो ख़त्म नहीं हुई हैं। अभी भी उस पर्सन के दिल में आपके लिए जो फीलिंग्स पहले थी वही आज भी हैं, बट किसी न किसी मजबूरी की वजह से ये पर्सन आपको धोखा देकर गया है, आपके साथ चीटिंग कर गया है। बट ऐसा नहीं है कि ये पर्सन आपसे प्यार नहीं करता है या इसके दिल में आपके लिए कोई फीलिंग्स हैं ही नहीं। इस पर्सन के दिल में आपके लिए फीलिंग्स भी हैं, प्यार भी है और ये आपकी केयर भी करना चाहता है, ये आपके साथ भी रहना चाहता है, आपके साथ एक नई शुरुआत भी चाहता है। बट ये पर्सन मजबूर है अपनी फैमिली की वजह से। और इस पर्सन ने आपके साथ पास्ट में जो भी चीटिंग की है, धोखा किया है, फरेब किया है, वो अपनी फैमिली की वजह से ही किया है, उनकी नीड्स को पूरा करने के लिए किया है। ये पर्सन आपसे मूव ऑन तो कर गया है, बट अब इस पर्सन को इस बात का एहसास भी है कि इसने गलत तो किया है, बट फिर भी ये झुटलाने की कोशिश करता है पर्सन और काफ़ी टाइम से झुटलाने की कोशिश करता आ रहा है। बट मुझे ऐसा लगता है कि अब धीरे-धीरे इस पर्सन को ये एहसास होता जा रहा है, जब इसकी फाइनेंशियल कंडीशंस कुछ ठीक हुई हैं तब इसको जाकर ये एहसास हुआ है कि इसने जो कुछ भी किया और आज जो कुछ भी ये पर्सन है आपकी हेल्प की वजह से ही है। तो अगर आपने इसकी हेल्प नहीं की होती तो आज इस मकाम पर नहीं होता ये पर्सन जहाँ पर ये ख़ुद को देख रहा है। और पहले ये पर्सन सेल्फिश होकर सोचता था, सेल्फिश होकर डिसीज़न लेता था, ज़्यादा किसी की परवाह नहीं करता था, इसे सिर्फ और सिर्फ अपनी फैमिली दिखाई देती थी, अपना आप दिखाई देता था, जिसकी वजह से इसने आपका भी दिल तोड़ दिया। ऐसा नहीं है कि ये पर्सन आपको गलत समझता है, ये पर्सन आपको ट्रस्टवर्दी समझता है। इस पर्सन को पता है कि आप काइंड हार्टेड और काफ़ी सपोर्टिव इंसान हैं और आपके दिल में इस पर्सन के लिए जो फीलिंग्स हैं वो भी जेन्युइन है, ट्रू है। इसके बावजूद इस पर्सन ने आपके साथ चीटिंग की है और वो चीटिंग इसकी फैमिली की नीड्स को पूरा करने के लिए की है। ये पर्सन मूव ऑन कर गया था पास्ट में, तो अब ये बैठ करना सोचता है ये पर्सन कि इसने पास्ट में जो कुछ भी किया क्या सही था। अगर इस पर्सन के साथ में यही सारी चीज़ें हुई होती तो ये किस तरह से रिएक्ट करता और क्या आप इस पर्सन को माफ़ करते। तो ये पर्सन जब सोचता है अपनी गलतियों के बारे में तो इसको ऐसा लगता है कि हाँ, आपका दिल बहुत बड़ा है, आप इसे माफ़ कर सकते हैं। तो ये पर्सन रिटर्न आकर अपने किए की माफ़ी मांगने का सोचता है। ये पर्सन रिटर्न आना चाहता है आपकी लाइफ में। ऐसा नहीं है कि परमानेंट आना चाहता है, बट हाँ ये आपसे बात करना चाहता है, क्योंकि ये पर्सन अपने नेचर से मजबूर है, अपनी फैमिली से मजबूर है, जिसकी वजह से कमिटमेंट तो ये पर्सन नहीं दे पाएगा, बट हाँ आपसे बात करने का ये ज़रूर सोचते हैं। ये पर्सन आपको मिस भी करता है। इस पर्सन का दिल आपसे होता है बात करने का, बट ये खुद को रोकता है क्योंकि इस पर्सन को पता है कहीं ना कहीं जब ये आपकी लाइफ में आएगा तो आप इससे कमिटमेंट चाहेंगे, इसका साथ चाहेंगे और ये पर्सन कमिटमेंट नहीं दे पाएगा, आपके साथ नहीं रह पाएगा। इसके बावजूद इस पर्सन को आप में एक अच्छा फ्रेंड नज़र आता है। ये पर्सन आपसे बात भी करना चाहता है, मैसेजेस भी आपको सेंड करते करते खुद को रोक लेता है। इस पर्सन का जो बिहेवियर है वो काफ़ी बचपने जैसा है। तो ये पर्सन ना आज भी बचपने में जी रहा है, ये पर्सन मेच्योर हुआ ही नहीं है। और इस पर्सन के अपोजिट अगर आपकी बात की जाए ना तो आप इस पर्सन के साथ एक नई शुरुआत चाहते हैं। आज भी आप इस पर्सन का इंतज़ार कर रहे हैं। ये पर्सन आपके दिल दिमाग से निकलता ही नहीं है। आप भी इस पर्सन के दिल दिमाग से तो नहीं निकलते हैं, बट हाँ ये उस तरह आपके बारे में नहीं सोचता है, उस तरह से Feel नहीं करता है जिस तरह से आप इसके लिए Feel करते हैं। बट हाँ ये पर्सन आपको मिस तो करता है, याद भी करता है, भले ही थोड़ा कम करता हो, बट हाँ करता तो है। ओके व्यूअर्स, ये थी आपकी रीडिंग। I hope आपको पसंद आई होगी। मैं मिलती हूँ एक नई वीडियो के साथ, तब तक अपना ख्याल रखें, अपनों का ख्याल रखें। Bye bye.